हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका Geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet Brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी माध्यम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो बोर्ड्स हैं Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड। इन सभी बोर्ड्स में आप हमारी कक्षाएं अवेल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, मैंने आप लोगों को कहा था कि कक्षा ग्यारहवीं में हम लोगों को तीन बुक पढ़नी होती है। एक बुक जिसका नाम है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, दूसरी बुक जिसका नाम है भारत और उसका भौतिक पर्यावरण, और तीसरी बुक एक प्रैक्टिकल की बुक होती है जिसके माध्यम से आप लोगों को प्रैक्टिकल वर्क यानी प्रायोगिक कार्य करने होते हैं। यहाँ पर अगर हम भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत इस बुक का जिक्र करें तो हम लोगों ने पांच चैप्टर्स बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिए हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों की तैयारियां बहुत अच्छी चल, चल रही होंगी और आपने इन पांच चैप्टर्स को बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। अगर आपने अभी तक इन पांच चैप्टर्स की वीडियोस नहीं देखी हैं तो सबसे पहले आप उनकी वीडियोस देखें और उसके बाद आज हम लोग छठवां चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर का नाम क्या है? भू-आकृतियाँ तथा उनका विकास। इसके पहले वाले चैप्टर में मैंने आप लोगों को भू आकृतिक प्रक्रियाओं के बारे में बताया था, जिसमें हम लोगों ने अपरदन, अपक्षय और निक्षेपण के बारे में सुना था। हम लोगों ने ये जनरली प्रोसेस देखी थी कि अपरदन क्या होता है, भाई अपक्षय यानी वेदरिंग क्या होती है, और अपरदन को मैंने बताया था कि इरोजन बोलते हैं इंग्लिश में। इसी तरीके से निक्षेपण मैंने आप लोगों को बताया था और बहुत अच्छे से हम लोगों ने इन तीनों कॉन्सेप्ट को कवर किया था। उसी से रिलेटेड, उसी से आगे की प्रक्रिया में हम लोग आज का ये चैप्टर समझेंगे। चैप्टर का नाम है भू आकृतिक प्रक्रियाएं तथा उनका विकास। ये जो वीडियो होने वाली है ये इस चैप्टर से संबंधित जो भी बातें आप लोगों को आगे पढ़नी होती हैं उनके बारे में एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन होता है, एक ओवरव्यू होता है कि दरअसल हम लोगों के चैप्टर का ये जो दायरा है वो कहाँ तक जाता है। तो इसके पहले आप लोगों को ये मैं चैप्टर समझाऊं, आप लोग पिछले चैप्टर को जो है बहुत अच्छे से पढ़कर आए। मैंने आप लोगों से बार-बार कहा है कि चैप्टर 6 और चैप्टर 5 जो इसका पिछला चैप्टर था, ये दोनों चैप्टर क्लास 11th के सबसे टफ चैप्टर हैं। सबसे टफ मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इनकी एक तो लैंग्वेज जो है वो बहुत ज्यादा जटिल है, टिपिकल बहुत ज्यादा लैंग्वेज है, लेंदी चैप्टर्स हैं, बहुत बड़े चैप्टर्स हैं। ये दो चैप्टर्स अगर आप बहुत अच्छे से समझ जाते हैं ना तो आगे के चैप्टर्स आप लोगों को बहुत अच्छे लगने वाले हैं। वैसे तो दिक्कत आप लोगों को इन चैप्टर्स में भी नहीं होगी क्योंकि जो जटिल भाषाएं हैं उनको आसान भाषा में समझाने का काम मेरे द्वारा किया गया है। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों को इस चैप्टर में कौन-कौन सी बातें पढ़नी होती हैं वो हम लोग देखेंगे।
वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए हम लोग देख लेते हैं कि पाठ परिचय की इस वीडियो में हम लोगों को इस चैप्टर से संबंधित कौन-कौन सी बातें पढ़नी होती हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि भू आकृतियां, कुल मिलाकर इस चैप्टर में हमें विभिन्न तरह की भू आकृतियां देखने को मिलेंगी और वो भू आकृतियां किसके द्वारा निर्मित हैं। क्या ये भू आकृतियां प्रवाहित जल यानी बहते हुए जल के द्वारा निर्मित हैं, या वो चूना पत्थर द्वारा निर्मित हैं, या फिर वो हिमनद द्वारा निर्मित हैं, या किसकी, कुल मिलाकर भू आकृतियों का विकास किसके द्वारा हुआ है हम लोगों को इस चैप्टर में बहुत अच्छे से पढ़ना होता है। तो पहला जो टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम लोग प्रवाहित जल के बारे में, जो बहता हुआ पानी है, कुल मिलाकर जो नदियों का बहता हुआ पानी है, समुद्र का बहता हुआ पानी है, इन बहते हुए पानी के द्वारा कौन-कौन सी स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। दूसरा टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे अपर्दित स्थल रूप। कुल मिलाकर मैंने आप लोगों को बताया ना कि पिछला चैप्टर अगर आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, खासकर लास्ट में जब हम लोगों ने अपर्दन के बारे में पढ़ा था, तो अपर्दन द्वारा निर्मित, इरोजन द्वारा निर्मित कौन-कौन सी स्थलाकृतियां हैं हम लोग यहां पर पढ़ने वाले हैं। और अपर्दन मैंने बताया था कि एक प्रक्रिया है, अपक्षय होता है, अपर्दन होता है और उसके बाद में निक्षेपण होता है। कुल मिलाकर अपक्षय और अपर्दन का परिणाम, अपक्षय और अपर्दन का जो परिणाम है वो है निक्षेपण। ठीक है, इसके बाद हम लोग देखेंगे भौम जल द्वारा निर्मित अपर्दित स्थल रूप। कुल मिलाकर अगर हम प्रवाहित जल देखें सतह पर, स्थलखंड पर, तो हमें दिखाई देता है भाई नदियों का पानी बह रहा है, झीलों का पानी बह रहा है, समुद्र का पानी बह रहा है, लेकिन हमें भूमिगत जल यानी ग्राउंड वाटर के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होती। हम सिर्फ ग्राउंड वाटर को एक्सट्रैक्ट करते हैं, बाहर निकालते हैं और उसका यूज करते हैं, लेकिन ग्राउंड वाटर भी तो पृथ्वी के धरातल के नीचे कहीं ना कहीं बह रहा है ना। तो बस यही कि धरातल के नीचे जो भौम जल बह रहा है उस भौम जल के द्वारा किन किन स्थलाकृतियों का निर्माण हुआ है, हम लोगों को इस चैप्टर में बहुत अच्छे से पढ़ना है। इसके बाद हम लोग भौम जल द्वारा निर्मित निक्षेपित स्थल रूप पढ़ेंगे। देखिए दोनों में अंतर है। यह है अपर्दन। अपर्दन तो आप लोगों को पता है कि वेदरिंग प्रोसेस होती है, अपक्षय होता है, जिसमें कोई चट्टानी कण टूटकर उसी जगह पर जो है गिर जाते हैं। और अपर्दन क्या होता है कि उन चट्टानी कणों का एक जगह से दूसरी जगह जाना, ठीक है। और निक्षेपण क्या होता है, उन चट्टानी कणों का एक दूसरी जगह जाकर इकट्ठा हो जाना। तो अपर्दन तो यहां पर क्या हो जाएगा, एक प्रक्रिया हम लोग समझेंगे कि भौम जल द्वारा निर्मित जो अपर्दन है और इनके द्वारा कौन-कौन सी स्थलाकृतियों का निर्माण हुआ है, यहां पर हम ये पढ़ेंगे। और जो अपर्दन हुआ है उसके परिणाम स्वरूप जो हमें निक्षेपित स्थल रूप देखने को मिले हैं, मतलब भूमिगत जल किन्हीं कणों को, चट्टानी कणों को काटता है और काटने के बाद उनको बहाकर कहीं पर डिपॉजिट कर देता है, जमा कर देता है, तो उन्हीं स्थल रूपों के बारे में हम लोगों को यहाँ पर पढ़ना है। तो बेसिकली ये दो टॉपिक हो जाएंगे, ये भूमिगत जल द्वारा निर्मित जो स्थल रूप है, अपर्दन रूप है, उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे।
इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे हिमनद। हिमनद का मतलब होता है हिम, हिम का मतलब क्या होता है? बर्फ, नद मतलब नदियां, हिम की नदियां। तो हिमनद द्वारा जो भी स्थल रूपों का निर्माण होगा हम लोग यहां पर पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि हिमनद होता क्या है। इसके बाद जैसे कि हम लोगों ने भौमजल द्वारा निर्मित अपर्दित स्थल रूप पढ़ा था, इसी तरीके से हिमनद द्वारा निर्मित अपर्दित स्थल रूप पढ़ेंगे हम लोग। अब आप मुझे ये बताइए, क्या हिमनद द्वारा जो स्थल रूप का निर्माण होगा वो हम और आप जनरली देख पाते हैं क्या? नहीं, क्योंकि ये ध्रुवीय प्रदेशों में होते हैं जहां पर ग्लेशियर्स जो होते हैं जमा होते हैं, वहां पर हम लोगों को पिघलने के समय इन प्रक्रियाओं या स्थल रूपों को देखने को मिलता है। तो यहां पर हम लोग हिमनद द्वारा निर्मित स्थल रूप देखेंगे और बाद में हिमनद द्वारा निर्मित निक्षेपित स्थल रूप, कुल मिलाकर प्रक्रिया और बाद में हम लोग देखने वाले हैं परिणाम। तो ये प्रक्रिया है, ठीक है, ये क्या है? प्रक्रिया, प्रोसेस है, और इस प्रोसेस का रिजल्ट या परिणाम क्या है? वो निक्षेपित स्थल रूप। यहां पर कटाव होता है और कटाव होने के बाद यहां पर जमाव होता है, ठीक है। ये दो टॉपिक होने के बाद हम लोग इसमें पढ़ते हैं तरंग धाराएं। कुल मिलाकर यहां पर किन तरंगों की बात हो रही है? नदी तरंग की नहीं, यहां पर बात हो रही है समुद्री तरंगों की, यहां पर बात हो रही है समुद्री धाराओं की। तो समुद्री तरंग और समुद्री धाराओं के बारे में हम लोग को विस्तार से समझना है, और फिर वही कि इनके द्वारा किन अपर्दित स्थल रूपों और निक्षेपित स्थल खंडों यानी स्थल रूपों का निर्माण हो रहा है, हम लोगों को समझना है। तो देखिए कितना सिलसिलेवार तरीके से टॉपिक चलने वाला है। सबसे पहले हम प्रवाहित जल के बारे में पढ़ेंगे, फिर अपर्दन के बारे में पढ़ेंगे, फिर भौम जल के बारे में पढ़ेंगे, फिर भौम जल के अपर्दन के बारे में पढ़ेंगे, फिर निक्षेपण के बारे में पढ़ेंगे। इसी तरीके से हिमनद के बारे में पढ़ेंगे, हिमनद के अपर्दन के बारे में पढ़ेंगे, फिर निक्षेपण के बारे में पढ़ेंगे, फिर हम तरंग व धाराओं के बारे में पढ़ेंगे, इसके बाद तरंग और धाराओं के अपर्दन और निक्षेपण के बारे में पढ़ेंगे। और इसके बाद हम लोग पढ़ने वाले हैं लास्ट जो हम लोगों का टॉपिक होगा इस चैप्टर से संबंधित, हम पढ़ेंगे विंड्स यानी पवनें, और पवनों के द्वारा किन अपर्दित स्थल रूपों का निर्माण होता है और किन निक्षेपित स्थल रूपों का निर्माण होता है। भाई पवनें भी तो बहती हैं ना, वो धूल मिट्टी के कणों को कहीं से उड़ाकर ले जाती हैं और कहीं पर क्या कर देती हैं, जमा कर देती हैं। तो यहाँ पर पवनें जो हैं उन धूल कणों मिट्टी के कणों को कहीं पर जमा करेंगी तो कोई ना कोई तो स्थलाकृति बनेगी ना। तो बस वही स्थलाकृतियां हम लोगों को पढ़ने को मिलने वाली हैं इस चैप्टर में। भाई स्थलाकृतियां, आप अब एक बार मोटरसाइकिल से जाते हैं तो आपके चेहरे पर ही स्थलाकृतियां बन जाती हैं। कितनी तेज धूल होती है, धूल भरी आंधियां जब चलती हैं सड़कों पर तो हमारे चेहरे पर ही कितनी धूल जमा हो जाती है। तो सोचकर देखिए, क्या ये धूल धरातल पर जमा नहीं होती होगी? बिल्कुल होती होगी। तो धरातल पर जमा होने के बाद कौन-कौन सी आकृतियां हम लोगों को देखने को मिलती हैं, हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो यहां पर यह चैप्टर हम लोगों का कंप्लीट हो जाता है।
पर क्या सिर्फ हम चैप्टर पढ़ते हैं? नहीं भाई, हम चैप्टर ही नहीं पढ़ते, हम चैप्टर के बाद आपकी एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक में जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं, चाहे वो ऑब्जेक्टिव प्रश्न हो, चाहे वो अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न ही क्यों ना हो, इन सभी प्रश्नों के बारे में हम लोग विस्तार से पढ़ते हैं। इन सभी प्रश्नों का हल और मॉडल आंसर जो है हम आपके, आपको जो है वो बताते हैं। तो यहां पर हम एनसीईआरटी सॉल्यूशंस देखेंगे। इसके बाद हम लोग देखेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। कुल मिलाकर एनसीईआरटी की जो बुक होती है उसमें आप लोग नोटिस कर पाएंगे कि जो वैकल्पिक प्रश्न होते हैं, ऑब्जेक्टिव प्रश्न होते हैं, उनकी संख्या सीमित होती है, होती है ना, तीन चार मैक्सिमम पांच ऑब्जेक्टिव प्रश्न होते हैं। पर क्या सिर्फ पांच ऑब्जेक्टिव प्रश्न सॉल्व कर लेने से आपकी तैयारी बेहतर हो सकती है क्या? नहीं। इसीलिए हम लोग आपके लिए लेकर आते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। मतलब हमारी साइड से कुछ पंद्रह, बीस, पच्चीस क्वेश्चंस आपकी प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर कराए जाते हैं ताकि आप अपनी तैयारियों को पुख्ता कर सकें। इसके बाद हम लोग देखते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। देखिए ये जो चार मैं टॉपिक बता रहा हूं ना, ये चार वीडियो के अंतर्गत कवर होंगे। तो जैसा कि मैंने बताया कि प-, सबसे पहले वीडियो जो हम लोगों की होगी वो एनसीईआरटी सॉल्यूशंस के ऊपर होगी, इसके बाद मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के ऊपर होगी और इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। नाम से ही स्पष्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट। दरअसल एग्जाम टाइम में आप लोगों की डिमांड होती है कि सर चैप्टर बहुत बड़ा है, कुछ आईएमपी प्रश्न बता दीजिए। तो बस हम लोग इस वीडियो के अंतर्गत कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न देखने वाले हैं जो हमें लगता है एग्जाम में जिनके पूछे जाने की संभावनाएं बहुत ज्यादा हैं। और लास्ट में हम लोग देखते हैं कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। कुल मिलाकर इस पूरे चैप्टर का वन शॉट रिवीजन जो है वो हम लोग कंप्लीट करेंगे। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि अलग-अलग टॉपिक जो है मैंने बताए हैं, अलग-अलग टॉपिक की अलग-अलग वीडियोस भी बनेंगी। भाई अलग-अलग वीडियोस बनेंगी, इतनी सारी वीडियोस देखना और उन पर अलग-अलग वीडियोस पर स्विच करना आप लोगों के लिए एग्जाम टाइम में थोड़ा मुश्किल होता है। तो आपकी सहूलियत को ध्यान में रखते हुए हम लोग यहाँ पर कंप्लीट चैप्टर रिवीजन लेकर आते हैं। वन शॉट वीडियो होती है, डेढ़ से दो घंटे जितने भी चैप्टर की रिक्वायरमेंट होती है हम लोग डेढ़ दो घंटे में पूरे चैप्टर को डिटेल में जो है वो डिस्कस करते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये जो परंपरा है, ट्रेडिशन है और पैटर्न जो है मैग्नेट ब्रेन्स का समझ में आ गया होगा कि हम लोग किस तरीके से आपकी तैयारी कराने वाले हैं। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। इसी तरीके से सीबीएसई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board और राजस्थान बोर्ड में मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी मैग्नेट ब्रेन्स चैनल द्वारा चलाई जा रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसका इंटरफेस आप मेरे पीछे यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कोर्सेज अपडेटेड फॉर्म में, सिंक्रोनाइज वे में आप लोगों को नजर आ जाएंगे। किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आप लोगों को महसूस नहीं होगी। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स के साथ जुड़ सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है, आज की इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं Next Video में। Thank you, thank you so much.